हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ease my investment में। Friends, indiabulls housing finance के मच अवेटेड क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आज अनाउंस हुए हैं। ये स्टॉक बड़ा न्यूज़ में रहा है, पिछले कुछ समय से लग रहा था स्टॉक में बड़ा टर्न अराउंड हो सकता है। बिग बुल rakesh jhunjhunwala ने अभी अपनी स्टेक जो है बढ़ाई थी और उसके बाद काफ़ी एनालिस्ट के रेडार पर ये स्टॉक था, पर यहाँ पर टर्न अराउंड तो छोड़ो, स्टॉक जो है लगातार करेक्शन दिखा रहा है और इवन जो है ऑल टाइम लो के आसपास पहुँच गया है। जिस भी लेवल पे जहाँ भी जिसने एवरेजिंग करी है उसकी कैपिटल ज़बरदस्त वाइप आउट हुई है। तो क्या क्वार्टर फोर रिजल्ट्स के बाद में गिरावट थमेगी और तेज़ी देखने को मिलेगी? क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, रिजल्ट्स कैसे हैं, डिटेल में इस बारे में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स रिजल्ट्स की बात कर लेते हैं। 307 करोड़ के आसपास का जो है नेट प्रॉफिट आया 306.75 करोड़ का। रिवेन्यू के फ्रंट पर भी friends Q and Q sequentially और वाई ऑन वाई बेसिस दोनों पर ही गिरावट देखने को मिली है। रिजल्ट्स ऑलमोस्ट फ्लैट हैं, इन लाइन है। कंपैरिजन आप देख सकते हैं, सिक्वेंशियली प्रॉफिट थोड़ा सा बढ़ के आया है, हालाँकि जो है रेवेन्यू के फ्रंट पे थोड़ी गिरावट देखने को मिली है। लोन बुक की बात करें तो फ्रेंड्स लोन बुक इनकी काफ़ी श्रिंक हुई है, क्योंकि काफ़ी क्लीनिंग इन्होंने पिछले कुछ टाइम में करी है। लोन बुक इनकी ऑलमोस्ट पिछले चार पाँच साल में आधी रह गई है। काफ़ी बड़े कॉर्पोरेट लोन्स, काफ़ी क्लीनिंग इन्होंने बैलेंस शीट की करी है और यहाँ पर इस वजह से जो है एन पी एस के फिगर भी बढ़े हैं, क्योंकि ऑब्वियसली फ्रेंड्स जब लोन बुक श्रिंक होगी तो परसेंटेज टर्म में आपको फिगर ज़्यादा दिखाई देगी। फ्रेंड्स अगर पैट के टर्म में मैं बात करूँ तो ठीक है, रिजल्ट्स ठीक ठाक हैं, कोई इन लाइन विद एक्सपेक्टेशंस हैं, यही मार्केट का एक्सपेक्टेशंस थी। मैनेजमेंट की कमेंट्री की मैं बात करूँ तो इनका कहना है कि एफ वाई ट्वेंटी टू में जो है एफ वाई ट्वेंटी थ्री में दस परसेंट की ग्रोथ और एफ वाई ट्वेंटी थ्री में पंद्रह से पंद्रह परसेंट के आसपास की ग्रोथ ये कर सकते हैं। मूडीज़ ने भी इनकी रेटिंग जो है स्टेबल से बढ़ा के जो है निगेटिव करी है। बैलेंस शीट की क्वालिटी ठीक है, एडिक्वेट कैपिटल है कंपनी के पास में फ़िलहाल, तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो यहाँ पर निगेटिव हो। indiabulls housing finance में एक चीज़ बहुत अच्छी हुई है कि जो इनकी बैलेंस शीट में जो बड़े साइज़ के लोन थे, जो कॉर्पोरेट लोन थे, वहाँ पर इन्होंने ज़बरदस्त क्लीनिंग करी है और आप देख सकते हैं। और वहाँ पर जो है रिटेल लोन्स में लगातार ही जो है अपना एक्सपोजर बढ़ा रहे हैं, क्योंकि रिटेल लोन फ्रेंड्स एक तो छोटे टिकट साइज़ के होते हैं और एक वहाँ पे रिकवरी रेशियो बहुत आई है अगर एन पी एस भी होते हैं, तो वहाँ पर लगातार जो है अपना एक्सपोजर ये कॉर्पोरेट से घटा के रिटेल लोन की तरफ कर रहे हैं। कुछ जो है काफ़ी जो है पॉजिटिव चीज़ें हैं। कंपनी मैनेजमेंट ने यहाँ पर बोला है कि आने वाले टाइम में भी जो है ये जो है अपना होलसेल जो लोन है वो फर्दर रिड्यूस करेंगे आने वाले समय में।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं, पर indiabulls housing finance की जो काफ़ी निगेटिव चीज़ें हैं जिसकी वजह से स्टॉक गिर रहा है, उसके बारे में भी हम आने वाले टाइम में बात करने वाले हैं। एसेट क्वालिटी के फ्रंट पे फ्रेंड्स 1.89% का नेट एनपीए आया है, 1.8% सिक्वेंशियली भी बढ़ा है, वाई वन वाई बेसिस पे भी बढ़ा है। हम फिगर के टर्म में बात करें तो 2318 करोड़ का ग्रॉस एनपीए है, जो शायद सिक्वेंशियली अगर आप देखोगे तो 2350 से घट के आया है। नेट एनपीए 1364 करोड़ है, ऑलमोस्ट फ्लैट है, थोड़ा सा एडिशन देखने को मिला है। पर इस बार जितने भी एनबीएफसी के रिजल्ट्स आए हैं, बैंक्स के रिजल्ट आए हैं, एसेट क्वालिटी के फ्रंट पे रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आए हैं। किसी भी बैंक ने, एक सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक के रिजल्ट आए थे जो एसेट क्वालिटी में नेट और ग्रॉस एनपीए दोनों बढ़े थे, तो वहाँ पर एक आज देखा मार्केट में किस तरह पिटाई हुई है इस स्टॉक की। ज़्यादातर का जो है एसेट क्वालिटी में सुधार देखने को मिला है, यहाँ पर फ्लैट आई है एसेट क्वालिटी, ना इसको ख़राब कह सकते हैं ना अच्छे कह सकते हैं। पर हाँ, थोड़ी कुछ चीज़ें मैं पढ़ रहा था इनकी मैनेजमेंट की पूरी कमेंट्री में कि रिस्ट्रक्चर्ड लोन जो है इनका काफ़ी कम है, 0.26% ऑफ द लोन बुक है, वो कहीं अच्छा है। कि कोविड के लोन्स में इन्होंने 225 करोड़ के आसपास का डिसबर्समेंट किया है, वो 0.36% ऑफ द लोन बुक है। तो कहीं ना कहीं जो है ये कॉन्फिडेंस देता है कि आने वाले टाइम में फर्दर डिटोरिएट नहीं होगी एसेट क्वालिटी। और रिटेल लोन्स पे कंपनी कह रही है, रिटेल लोन, मॉर्गेज लोन जो सिक्योर्ड लोन है छोटे टिकट साइज के, वहाँ इनका फोकस है। फ्रेंड्स, indiabulls housing finance की सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो है इनकी कॉस्ट ऑफ फंडिंग। आठ परसेंट कॉस्ट ऑफ बोरोइंग लेके बंदा क्या तो आगे उसको जो है फाइनेंस करेगा और क्या उसके ऊपर इंटरेस्ट कमाएगा। कई एनालिस्ट का ये मानना था कि जिस तरह से समीर गहलोत लगातार अपनी स्टेक जो है एज ए प्रमोटर वो नहीं रहे हैं, स्टेप डाउन हो चुके हैं एमडी एंड सीईओ से, और ये कंपनी आगे चल के प्रोफेशनली पी फंड्स द्वारा मैनेज करी जा सकती है, एक बड़ी रेटिंग यहाँ देखने को मिल सकती है। हालांकि ऐसा कुछ हुआ नहीं अभी तक, तो डेवलपमेंट्स चल रहे हैं, देखना होगा। पुणे वाला फिनकॉर्प में हमने देखा जैसे ही प्रमोटर चेंज हुआ, कॉस्ट ऑफ फंडिंग रिड्यूस हुई, किस तरह से स्टॉक की रेटिंग हुई है। यहाँ पर भी सबसे बड़ा ट्रिगर यही है कि अगर इस को कोई आने वाले टाइम में प्राइवेट इक्विटी फंड मैनेज करता है, पीई फंड पूरी तरह से प्रोफेशनली मैनेज कंपनी हो जाती है, तो उनको एक्सेस है काफ़ी जो है लो कॉस्ट फंडिंग का, तो ड्रास्टिकली यहाँ से इनकी फंडिंग जो है कम, कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है जो कम हो सकती है। अदरवाइज हायर कूपन रेट पे एनसीडीएस के थ्रू ये फंड्स रेज करते हैं, तो वहाँ पर फ्रेंड्स जो है ऑब्वियसली इतने चैलेंजिंग एनवायरनमेंट में आज की डेट में आरबीआई भी रेट्स बढ़ा रहा है, तो एनबीएफसी के लिए ऑलरेडी निगेटिव है, बहुत मुश्किल है सर्वाइव करना, ग्रोथ दिखाना और फिर एसेट क्वालिटी डिटोरिएट होने का और बाकी सब जिस जिस तरह के चैलेंजेस और कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इश्यूज यहाँ पे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस वहाँ पर नहीं आता है। फ्रेंड्स, समीर गहलोत के जाने के बाद उनके 9.66% की स्टेक भी आने वाले टाइम में ऑफलोड हो सकती है और माना जा रहा है कि दिग्गज पी फंड्स उसको खरीद सकते हैं, हालांकि ऐसी कंफर्मेशन कुछ भी नहीं है। अब यही एक बड़ा ट्रिगर है indiabulls housing finance को लेके कि आने वाले टाइम में अगर पी फंड्स अपनी स्टेक बढ़ाते हैं, ये कंपनी अभी कोई इसका प्रमोटर जो है सच नहीं है समीर गहलोत के बाद में, लार्जेस्ट जो होल्डिंग्स है वो अभी पी फंड्स के पास में है, इन्वेस्टर्स के पास में है। तो वहाँ पर जो है कहीं ना कहीं ये है कि अगर पी फंड्स और स्टेक बढ़ाते हैं तो ये कंपनी प्रोफेशनली मैनेज हो सकती है पी फंड्स के द्वारा, और वहाँ पर जो है कॉस्ट ऑफ फंडिंग इनकी रिड्यूस हो सकती है। बात करते हैं इम्पैक्ट की, तो रिजल्ट का इम्पैक्ट मुझे लगता है फ्लैट टू पॉजिटिव होना चाहिए। रिजल्ट जितना स्टॉक गिर चुका है उस रिजल्ट के बाद बाउंस बैक तो आना चाहिए, क्योंकि निगेटिव इसमें कुछ है नहीं ऐसा और ठीक ठाक है। वैल्यूएशंस के बारे में फ्रेंड्स ऑब्वियसली पाँच छः के पी पे ट्रेड कर रहा है, बुक वैल्यू के आधे पे आ चुका है स्टॉक, तो सस्ता लगता है, पर ऑब्वियसली फ्रेंड्स हमेशा एन बी एफ सी के स्टॉक में वैल्यूएशन कि आप सिर्फ बुक वैल्यू से और E P S P E पे कंपेयर नहीं कर सकते हो। एसेट क्वालिटी सबसे बड़ा कंसर्न है, क्योंकि अगर एसेट क्वालिटी डिटोरिएट होती है तो बुक वैल्यू पूरी नेटवर्थ कंपनी की रोड हो सकती है। छब्बीस रुपये बयालीस पैसे के आसपास का फुल ईयर ई पी एस आया है, पाँच छः के पी ई पे ट्रेड कर रहा है। तो फ्रेंड्स वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं लगती है, पर यही है कॉस्ट ऑफ बोरोइंग को लेके और जो अनसर्टेनिटी बनी हुई है प्रमोटर्स को लेके, फर्दर स्टेक सेल को लेके, यहाँ पर क्या होता है। आइदर तो ये कंपनी आपको बहुत बड़ा रिटर्न बना के देगी अगर ये इस तरह से जो है कॉस्ट ऑफ बोरोइंग इसकी कम होती है और प्रोफेशनली मैनेज हो जाती है। और फ्रेंड्स आइदर देखना होगा कि क्या वो रीज़न है जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स को इतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, क्योंकि इतना गिरने के बाद तो हर जो निगेटिव न्यूज़ है वो फैक्टर्ड इन है। तो आगे के डेवलपमेंट्स पे हम क्लोजली वॉच कर रहे हैं, कुछ भी होगा वीडियो बना के आपको पोस्ट करेंगे। फिलहाल के लिए फ्रेंड्स मैं एक बात कहता हूँ कि indiabulls housing finance के जो करंट के सिचुएशन है और बैलेंस शीट है और जिस तरह से जो है आने वाले टाइम में डेवलपमेंट्स होने हैं, ऑब्वियसली ये एन बी एफ सी स्टॉक है, सवा दो रुपये ढाई रुपये के आसपास का शायद निम है इसका, वहाँ से सौ रुपये आप लगा रहे हो दो तीन रुपये कमाने के लिए, तो सबसे highest one of the riskiest sector जो है माना जाता है स्टॉक मार्केट में एन बी एफ सी, तो वो रिस्क इसमें हमेशा रहेगा और पहले भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इशू रहे हैं तो वो इशू है। अदरवाइज जो है करंट सिचुएशन पे हर चीज़ फैक्टर्ड इन लगती है करंट सी एम पी पे। और अगर आने वाले टाइम में फ्रेंड्स यहाँ पर डेवलपमेंट्स पे हम क्लोजली वॉच कर रहे हैं, अगर कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट्स आते हैं तो काफ़ी बड़ी रेटिंग यहाँ पर देखने को मिल सकती है। अभी मुझे लगता है कि इतनी बड़ी गिरावट के बाद इन रिजल्ट्स के बेस पे स्टॉक में बाउंस बैक आना चाहिए। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.